कहानी की सुरूवात में हमें दिखाया जाता है पहले पार्ट में जिस ट्रेन से एसेन और उसका फैमिली कहीं जा रहे होते हैं उस ट्रेन में वो इस्पेक्टर भी होता है जो उसके बारे में च्छानबीन कर रहा होता है वो वहाँ पे उसके बच्चे को गिनेप हुए देखता है जिसको गिनेपर कहीं उठा के ले जा रहा होता है बीच पे एसेन और उसकी वाइब अपने खोए हुए बच्चे को खोज रहे हैं कि उसका बच्चा कहा गया और वो इसपेक्टर इन सब को वहीं से देख रहा होता है फिर वो इसपेक्टर भी एसेन के साथ चला जाता है उसके खोए हुए बच्चे को खोजने ये कहते हुए कि मैं तुमारे साथ कुछ मदद कर सकता हूँ दूसरे सीन में हमें एसेन के बच्चपन का फ्लाइस बैक दिखाया जाता है जहां एसेन और उसकी गुर्फरेंट एक साथ एक गिटार इस्टोर पे जाते हैं तूटा हुए गिटार लेकर ताकि वो गिटार रिप्लेस कर सके बद गिटार रिप्लेस करने से सब्वी पर मा रहां पे इधर गिन्यपर एसेन के बच्चे को कार में बठा कर जंगलों के रास्ते कहीं ले जा रहा होता है फिर वह गिन्यपर अपनी कार एक सौप के सामने रोकता है और वहां के PCO से वह अपने बास को कॉल करता है और एसेन के बच्चे के गिन्यपिंग के बारे में अपन से वह इस्पेक्टर अपने साथियों को कॉल करता है और SN के बारे में बताता है जैसे वह पकड़ा जा सके फिर इस्पेक्टर और SN वहां से चले जाते हैं इधर कहानी फिर से फ्लैस बैक में जाती है जहां S.N. अपने दोस्त को उस गिटार के बारे में बताता है और कहता है कि हम मुझे इस गिटार को सौपकीपर के दुकान से कैसे भी चोरी करना है और लूपीन होता तो उस गिटार को कैसे चोरी करता धर Ginnärper SN के बच्चे को जंगल में ऐख बंगले में लेके पहुंशता है और डिक्की से निकाल के उसको उस बंगले के अंदर ले जाता है लूपीन और वह सपेक्टर भी उस बंगले के पास पहुंश जाते हैं गिननेपर उस बंगले के अंदर राइफल लेकर एसेन का इंतजार कर रहा होता है एसेन और वो इस्पेक्टर बंगले के अंदर धीरे धीरे खुशने की कोशिस करते हैं तभी वोगिननेपर का कॉल एसेन को आता है और दोनों में अपसी बातीत होता है कि मैं अंदर आ रहा हूँ फिर कहाने फ्लैसबेक में जाती है जहां एसेन और उसका दोस्त सौपकीपर के दुकान पे वो गिटार चोरी करने जाते हैं और वो गिटार चोरी कर लेते हैं फिर वो गिटार एसेन अपनी गर्फरेंड को प्लेजन कर दिता यह देख उसकी गर्फरेंड बहुत ही खुस होती है फिर उस बंगली के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहां एसेन और वो गिन्नैपर के बीच में लड़ाई होती है और एसेन लड़ाई में उस गिन्नैपर को बिल्डिंग से बाहर गिरा देता है फिर दिखाया जाता है कि वो गिनैप पर उठके एक डीजल से भरा केन उठाता है और जिसमें उसकी बच्चे को गिनैप करके डिक्की में रखा हुआ है उस गाड़ी को आग लगा देता है फिर कहानी फ्लैसबेक में जाती है और दिखाया जाता है कि जो गिटार S.N. ने अपनी गॉल्फरेंट को प्रेजेंट में दिया था उसी गिटार से वो एक कंसर्ट में गाना गा रही है और वहां उस गिटार का सौपकी पर कुछ पुलिस वानों को लेके पहुँच जाता है फिर वो पुलिस वाले S.N. को गिटार चोरी के जुर्म में उसे पकल लेते हैं इधर प्रेजेंट में दिखाया जाता है कि नैपर ने जिस कार को जलाया था उसके सामने S.N. पैट के रो रहा होता है क्योंकि उस कार में उसका बच्चा भी जल गया था तब ही पुलिस आके S.N. को पकल लेती है क्योंकि उस इस्पेक्टर ने कॉल करकर अपने साथियों को बुला लिया था और यहीं ये अपसोर्ट खतम हो जाता है आई होप आपको ये एक्स्पेक्टर वीडियो पसंद आया आप ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहें मैं ऐसे एक्स्पेक्टर वीडियो आगे भी लाता रहूंगा